हरि ओम श्री सद्गुरु परमात्मने नमः। ओम श्री हरि परमात्मने नमो नमः। बोल श्री गणपति महाराज की जय। गणपति बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। नमस्कार के साथ आप सभी का Vedic Siddhi YouTube channel पर स्वागत करता हूं। और आज <clears throat> Ganesh ji, Ganpati जी का जय जयकार और जय घोष लगाने के पीछे का कारण यही था कि रिद्धि और सिद्धि सहित श्री महागणपति, ठीक है, वो हमारे घर में, हमारे घर के नजदीक जो मंदिर है, जो मंडल है, ठीक है, वहां पे पधारने आ रहे हैं, वैसा है। अब देखिए 2021 का साल जो चल रहा है और गणपति जी के आने की तैयारी है, तो आप सभी को यह बता दूं कि गणपति जी जो है, ठीक है, वो भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन वो पधारते हैं, वैसा है। क्योंकि गणेश पुराण के अनुसार गणपति जी का जन्म इसी दिन हुआ था, इसीलिए श्री गणपति देवता को इसी दिन बुलाया जाता है, उनका आवाहन स्थापन होता है। तो भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी गुजरात और महाराष्ट्र में भाद्रपद के जो शुक्ल पक्ष है वो चल रहा है, ठीक है। बाकी के सारे राज्य है वो पंद्रह दिन आगे चलते हैं, फिर भी आगे चलते हो वहां पे कृष्ण पक्ष भी अगर मान लो चल रहा हो, ठीक है, फिर भी पूरे भारत प्रदेश, पूरा भारत जो देश है, ठीक है, उनकी यह विशिष्टता और हमारे सनातन हिंदू धर्म की जो एक आनंद वाली बात यह है कि आप यह भूल जाओ कि कहां पे कौन सी तिथि, कौन सा पक्ष या कौन सा मास चल रहा है, पर जो त्योहार है वो एक ही दिन हर जगह पे मनाया जाता है, ठीक है। जैसे कृष्ण जन्माष्टमी थी तो कृष्ण जन्माष्टमी द्वारिका राजा रणछोड़ जो डाकोर में विराजमान है, वहां पे जहां जहां पे भी कृष्ण मंदिर है, ठीक है, गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पूरे भारत देश में हर जगह पे मुनि। तो हमारे यहाँ पे गुजरात और महाराष्ट्र में देखा जाए तो सावन का महीना होता है, ठीक है, और बाकी के जो राज्य है पंद्रह दिन आगे चलते हैं, फिर भी जो जन्माष्टमी वो एक ही दिन मनाई जाती है। तो इसी हिसाब से आप लोग समझ लो कि गणेश जी की अगर आप पूजा करना चाह रहे हो, ठीक है, गणेश जी को अपने घर में, अपनी जो ऑफिस है वहां पे, जो लोग स्टॉक मार्केट का ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, वो अपना ट्रेडिंग टर्मिनल है वहां पे गणेश जी को बिठाना चाहते हैं, ठीक है, गणेश जी की पूजा करवाना चाहते हैं, तो यह तारीख आप नोट डाउन कर लीजिए कि गणपति जी के आने की जो तारीख है वो 10 सितंबर, टेंथ ऑफ सितंबर है, ठीक है, भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी। और गणपति जी का जो महाउत्सव है, यह महाउत्सव चलता है, ठीक है। अब ये देखो, यह महाउत्सव धीरे धीरे महाराष्ट्र में पहले होता था और महाराष्ट्र में इनकी स्थापना जो की थी वो बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। तो जब अपना जिसको कहते हैं ना कि अंग्रेजों के सामने जब लड़ाई चल रही थी, तब सबको इकट्ठा करने के लिए यह गणपति जी को आवाहन किया करते थे और गणेश जी का उत्सव होता था, सब लोग इकट्ठा होकर। आज भी देखो, आज हर जगह, अब ये तो त्योहार जो है वो सिर्फ महाराष्ट्र नहीं, ठीक है, देश के सारे राज्यों में मतलब धूमधाम से मनाया जाता है। विदेशों में भी जहां पे भी जो महाराष्ट्रियन लोग रहते हैं, मराठी लोग रहते हैं, और अभी तो ऐसा है कि जो भी भारतीय लोग जहां के भी वे रहते हैं, ठीक है, तो वहां हर कहीं पे यह गणेश जी का उत्सव बहुत धामधूम से मनाया जाता है, बहुत ही। जैसे देख लो कि नवरात्रा जो है वो मतलब गुजरात में था, अब वो पूरे विश्व में फैल चुका है। वैसा ही गणेश उत्सव है, वो भी पूरे विश्व में फैल चुका है। यही तो हमारे सनातन हिंदू धर्म जो है उनकी एक महानता, लाक्षणिकता है। आनंद देने वाले सारे त्योहार होते हैं, किसी भी चीज की मनाही नहीं ऐसा है। सबको सम्मिलित करके सबको एक साथ लेके चलते हैं, वैसा है। अब देखो होली जो है वो आप उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, ठीक है, बिहार, वहां उत्तरी राज्यों में देख लो बहुत जोरों शोरों से मनाई जाती है। पर धीरे धीरे ये होली अब राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, दक्षिण के भी जो राज्य है वहां पे भी, तो सारे त्योहार सब लोग बहुत आनंद से मनाते हैं ऐसा। तो ये जो गणपति जी का जो है महाउत्सव बोला जाता है, दस दिन का रहता है ये। तो टेंथ ऑफ सितंबर उस दिन भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी है, ठीक है, और चतुर्दशी, ठीक है, चतुर्दशी के एक दिन पहले, मतलब चतुर्दशी जो है अनंत चतुर्दशी, ठीक है, उस दिन गणपति जी का विसर्जन होता है। तो दस दिन के गणेश जी रहते हैं, जो बड़े बड़े जो मंडल रहते हैं वहां पे दस दिन रहते हैं। कोई कोई जो है वो अपने घर में मतलब एक दिन, डेढ़ दिन, तीन दिन, पांच दिन, सात दिन वैसे गणेश जी लेके आते हैं, ठीक है। तो गणेश जी को आप लेके आओ दस सितंबर को। और गणेश जी जो है, ठीक है, उनका जो विसर्जन है, ठीक है, गणेश महोत्सव के समाप्ति का जो दिन है वह है 19 सितंबर, नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर, ठीक है, 19 सितंबर है वो अनंत चतुर्दशी का दिन है। तो आइए सब लोग मिलके गणेश जी के उत्सव में सम्मिलित होते हैं। गणपति बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया।